एवरीवन, अभी करेंगे quadratic equation solve by using split middle term, या इसे आप कह सकते हैं कि बाय Factorisation methode. ठीक है, तो यहाँ पे दो एग्जाम्पल्स हैं जिसमें से देखिए कैसे बनाना है, बहुत बारीकी से समझिएगा, ध्यान से, एक बारी में आपके समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा two x square minus five x plus three. अब इसको क्या करना है, सॉल्व करना है बाय Factorisation methode. तो इसमें करेंगे क्या, पहले तो आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अपना लिख लें, two x square minus five x plus three. तो देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को बनाने के लिए सबसे पहला काम क्या करना है, स्टेप नंबर वन। देखिए मैं आपको साइड में सिखाते चली जाऊंगी, आप ध्यान से समझिएगा। ठीक है, ये जो टर्म है, ये जो पूरा टर्म है, इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दीजिए इस टर्म से, यानी टू एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई कीजिए थ्री से, तो आपका कितना आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो अब जो सिक्स एक्स स्क्वायर आया तो मिड टर्म को, यही मिडिल टर्म है, मिड टर्म को ऐसे आपको ब्रेक करना है, फाइव एक्स को इस तरीके से ब्रेक करना है कि मल्टीप्लाई करें उसे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए और डिवाइड सॉरी और ऐड या सब्सट्रैक्ट का सब्सट्रैक्ट करें तो माइनस फाइव एक्स आ जाए। जैसे कि आप ध्यान देंगे तो क्या है, देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग, minus three x multiplied by minus two x कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा हमारा थ्री टू जा सिक्स भी हो जाएगा और एक्स में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और देखिए माइनस माइनस प्लस भी हो गया। साथ ही साथ अब देखेंगे क्या कि थ्री माइनस माइनस प्लस, तो three two five, three two five हुआ। तो थ्री टू जब फाइव होगा तो फाइव एक्स आप लिखते हैं, और देखिए निशान किसका बड़ा है, थ्री वाले का, थ्री बड़ा है तो थ्री के आगे क्या है माइनस, तो यहाँ क्या हो जाएगा माइनस, माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस आपने किया थ्री टू फाइव हो गया, लेकिन यहाँ पे साइन किसका आएगा, जो टर्म बड़ा है उसका साइन ही यूज करते हैं। तो हमें लाना क्या था, सिक्स एक्स स्क्वायर भी आ जाना चाहिए था और माइनस फाइव एक्स भी आ जाना चाहिए था। ठीक है, तो minus three x minus two x करने से पर्पस सॉल्व हो जाएगा। अब यही देखिए फाइव एक्स लाने का तो दूसरा तरीका और क्या हो सकता था कि हम लोग फोर एक्स और मल्टीप्लाइड बाई एक्स भी कर देते तो हमारा क्या होता, फाइव फोर फाइव एक्स तो हो ही जाता ना, फोर और वन फाइव एक्स, लेकिन सिक्स एक्स नहीं होता। इसलिए आपको क्या करना है, वैसे टर्म को ढूंढना है जो कि इसके बराबर भी हो जाए और जोड़े या घटाए यानी ऐड या सब्सट्रैक्ट करें तो इसके बराबर हो जाए और मल्टीप्लाई करें तो इसके बराबर हो जाए। आ रही बात समझ में? तो बस इसी को कहते हैं स्प्लिटिंग मिडिल टर्म। ठीक है, अब आप देखिए टू एक्स स्क्वायर है माइनस, अब इस फाइव एक्स के जगह पे हम क्या लिखेंगे, minus three x minus two x plus three बराबर जीरो। यहाँ तक हो गया, क्योंकि फाइव एक्स को हमने स्प्लिट कर दिया। क्लियर? नाउ यहाँ देखिए, अब ध्यान दीजिए, इन दो, इस, इसको ऐसे ही लेते हैं और इसको इधर, मतलब दो दो भाग में बांट लेते हैं, दो टर्म में, ठीक है। मतलब मिडिल टर्म को जो स्प्लिट किया उसका एक टर्म लेके इधर आ गए, एक टर्म लेके उधर हो गए, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है उसको ढूंढिए, तो x के अलावे कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी एक्स स्क्वायर इसमें है, इसमें भी x है, तो सिर्फ x कॉमन है। तो आप क्या करेंगे कि x को कॉमन करेंगे, तो बचा क्या हमारे पास, यहाँ से देखिए इसमें क्या है, दो एक्स है, तो दो एक्स में से एक एक्स कॉमन मतलब क्या, इन दोनों में से एक एक्स निकला है, तो यानी कि यहाँ पे सिर्फ क्या बच गया, एक एक्स और टू, टू एक्स, माइनस का निशान है, माइनस देंगे, चूंकि एक्स कॉमन हुआ है इसलिए यहाँ पे बचेगा सिर्फ थ्री, क्योंकि थ्री के साथ सिर्फ एक ही एक्स था इसलिए सिर्फ थ्री बच जाएगा। अब इन दोनों को ध्यान से देखेंगे तो इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, ना एक्स ना टू ना थ्री, कुछ भी नहीं। तो जब कुछ भी कॉमन नहीं होता है तो वन कॉमन होता है, वन कॉमन होता है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस वन लिखेंगे और जैसे ही आपने यहाँ माइनस वन लिखा तो देखिए यहाँ पे क्या रह जाएगा, टू एक्स का टू एक्स रह जाएगा। अब चूंकि यहाँ माइनस कॉमन हुआ है तो ब्रैकेट के अंदर जो ये प्लस है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, माइनस में। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो फिर क्या हो जाएगा, माइनस टू एक्स और माइनस माइनस प्लस थ्री, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, ये चीज सिर्फ समझिएगा, ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस है तो ब्रैकेट के अंदर का निशान चेंज हो जाता है, यानी यहाँ पे प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। अगर ये प्लस लेते, ये प्लस लेते तो ये प्लस ही रह जाता। और मैंने जो आपको मल्टीप्लाई करके बताया वो उसी वजह से होता है, क्योंकि जैसे ही आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो से एज इट इज आ जाएगा माइनस टू एक्स और माइनस माइनस प्लस थ्री बराबर जीरो, ठीक है, ठीक है, इतना हुआ। अब देखिए अगर आपने सही बनाया है तो ये जो ब्रैकेट के अंदर आप देख रहे हैं ना वो एग्जैक्ट आएगा, सेम आएगा। ये दोनों क्या आएगा, बिल्कुल सेम आना चाहिए, तभी मतलब है कि आपने सही बनाया है, नहीं तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हो गई है। तो जब ये दोनों देखिए, अब ध्यान से देखेंगे तो ये दोनों सेम है, तो जो सेम है वो कॉमन हो जाता है, टू एक्स माइनस थ्री। जब देखिए टू एक्स माइनस थ्री यहाँ भी था, टू एक्स माइनस थ्री यहाँ भी था, जब कॉमन हो गया तो बच गया क्या, एक कॉमन का मतलब है कि यहाँ है, यहाँ से भी निकल गया, यहाँ है तो यहाँ वाला भी निकल गया, चूंकि दोनों एक ही है इसलिए बचा अब क्या यहाँ पे सिर्फ x और यहाँ पे माइनस वन बराबर जीरो, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, आप बारी बारी लेंगे, टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, हाँ तो x two x equals to के इधर आएगा तो थ्री क्या कन्वर्ट हो जाएगा प्लस थ्री में, इसलिए x बराबर कितना थ्री बाई टू। एक आपका x का वैल्यू क्या आया टू, दूसरा वैल्यू क्या आएगा जब आपने ये किया इफ x minus one बराबर जीरो तो x बराबर कितना प्लस वन, यानी x का टू वैल्यूज आया, यानी कि आपके इस quadratic equation का सॉल्यूशन दो हुआ, जिसमें से एक है थ्री बाई टू और दूसरा है one. This is your answer. आप चाहें तो इसको रख के चेक कर सकते हैं कि क्या ये वैल्यू सेटिस्फाई करता है आपके इक्वेशन को, है ना। तो जैसे कैसे चेक करेंगे, चेक करने का तरीका भी आपको सिखा देती हूँ, एग्जाम में बहुत काम आता है ये चीज़। कि देखिए जैसे इक्वेशन है two x square minus five x plus three बराबर जीरो होना चाहिए, तो x बराबर थ्री बाई टू रखना है, x बराबर क्या रखना है थ्री बाई टू, तो two into three by two का whole square minus five into three by two plus three बराबर कितना होना है जीरो। तो अब ध्यान दीजिए, टू इंटू थ्री थ्री जा नाइन बाई फोर, टू टू जा फोर, टू टाइम्स कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे हो जाएगा कितना फाइव थ्री जा fifteen by two plus three बराबर जीरो। अब देखिए टू टू जा फोर कट गया, तो बचा आपके पास क्या nine minus fifteen plus thirteen sorry plus three, यहाँ पे टू भी है, इसके पास टू भी है, बराबर जीरो। अब आप इसको बनाएंगे, सॉल्व करेंगे तो टू एलसीएम हो गया नाइन माइनस फिफ्टीन और देखिए टू थ्री जा सिक्स, जो एलसीएम लेके बनाते हैं जिस तरीके से हम लोग, टू थ्री जा सिक्स यहाँ हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए nine six fifteen minus fifteen by two यानी कि जीरो बाई टू है ना, बराबर जीरो, यानी कि सेटिस्फाई करता है। आप वन भी रख के देखेंगे, मैंने थ्री बाई टू रख के आपको दिखा दिया, वन रख के भी देखेंगे तो वो भी इस वैल्यू को सेटिस्फाई करेगा। ये सारा जो मैं बात कर रही हूँ कि कैसे सेटिस्फाई करता है, सॉल्यूशन है या नहीं है, ये सारी बातें मैंने अपने वीडियो में आपको बता रखी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप देख लें, फटाक से आपके समझ में सब कुछ आ जाएगा quadratic equation से रिलेटेड, ठीक है। तो इस तरीके से quadratic equation को सॉल्व किया गया, ठीक है। कैसे चेक कर लेना है, आपने एग्जाम में सही बनाया है, यानी एक्स का वैल्यू जो आपने निकाला वो सही आया है तो वो इसको सेटिस्फाई करेगा, अगर नहीं सही आएगा तो कभी भी उसका वैल्यू जीरो नहीं हो पाएगा। तो आप समझ जाएंगे कि कहीं कुछ लोचा हुआ है, उसको चेक कर लेंगे आप, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन मैंने लिखा है, ये तो मैंने आपको थोड़ा आसान ही आसान था जिसको बताया कि ताकि आप कॉन्सेप्ट को समझ सकें। नाउ अब करेंगे three x square minus two root six x plus two बराबर जीरो को सॉल्व, ठीक है।
तो देखिए बनाने का तरीका वही रहेगा, सिर्फ ध्यान से समझना क्या है। देखिए सबसे पहला काम, जैसे ही Factorisation methode यूज करना है, या आप बोलें कि मिडिल टर्म स्प्लिट करके बनाना है आपको, मिडिल टर्म स्प्लिट तभी होता है जब आप Factorisation करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहला काम कीजिए, जो ये है इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या है थ्री एक्स स्क्वायर। और ये ध्यान रखिए कि अगर ये प्लस टू है तो प्लस टू से हो रहा है, अगर ये माइनस टू होता ना तो माइनस टू से मल्टीप्लाई होता है, यानी कि पूरा पूरा लेके किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, three x square into two से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया मेरा थ्री एक्स स्क्वायर। अब क्या है कि मिडिल टर्म हमारा क्या है, minus two root six x. देखिए मैंने यहाँ माइनस लिया है क्योंकि इसके आगे निशान किस चीज़ का है, माइनस का। अगर प्लस होता तो प्लस मतलब ऐसे ही लिखते टू रूट सिक्स एक्स, ठीक है। तो इसलिए आपको साइन को यूज करते हुए चलना है। अगर यहाँ माइनस थ्री लिखा होता है, माइनस थ्री, तो यहाँ आप मल्टीप्लाई करते माइनस थ्री एक्स स्क्वायर से। बात आ रही समझ में आपके, क्या समझा रही हूँ, मतलब विथ साइन आपको मल्टीप्लीकेशन करना है, इसका इसका जो भी साइन है उसके साथ करना है, जो आएगा उसी के अकॉर्डिंग फिर मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे हम लोग, ठीक है। अब देखिए अब है क्या भाई मेरे कि ये हो गया सिक्स एक्स स्क्वायर, हम्म, और इसको ऐसे स्प्लिट करना है हमें कि उसका मल्टीप्लिकेशन करें तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए, ऐड या सब्सट्रैक्ट करें तो minus two root six x आ जाए। अब इसमें सोचना है आपको, देखिए रूट वाला है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं हो आप लोग। एक चीज आपको समझा दूं पहले कि किसी भी रूट नंबर को, यहाँ पे चूंकि सिक्स है इसलिए सिक्स नंबर ही लिखते हैं, रूट सिक्स को जब रूट सिक्स के साथ आप मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कन्वर्टेड इन सिक्स हो जाता है, ठीक है। मतलब सेम नंबर का रूट अगर मल्टीप्लाई होता है तो वो एक नंबर बाहर आता है, ठीक है। ये एक चीज आपने समझ लिया। उसी तरह से अगर root six plus root six होता है तो इसका मतलब ऐसे हो गया, देखिए एक रूट सिक्स दो रूट सिक्स दोनों जब ऐड हो गया तो लिखते हैं रूट सिक्स यानी टू रूट सिक्स ऐसे लिखते हैं, ठीक है। यानी एक है एक है, दोनों ऐड हुआ तो टू हो गया, टू रूट सिक्स हो गया, ठीक है, इस तरीके से। अब आइए ये समझाने के पीछे रीजन क्या है कि इसको कैसे स्प्लिट करेंगे ये समझेंगे। अब हमें लाना है कितना, ये भी आना चाहिए माइनस टू रूट सिक्स और सिक्स एक्स स्क्वायर भी आना चाहिए। तो अगर हम लोग ऐसा करें कि माइनस रूट सिक्स, ठीक है, और रूट सिक्स को मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, रूट सिक्स रूट सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमारा कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। एक्स भी लेंगे आप, ठीक है। और जब रूट सिक्स और रूट सिक्स को ऐड करेंगे तो टू रूट सिक्स में भी कन्वर्ट हो जाएगा। अब बारी आती है साइन की, तो देखिए ये माइनस रूट सिक्स है, ये भी माइनस रूट सिक्स होगा, तभी ये माइनस माइनस प्लस होगा, तो माइनस माइनस प्लस तो हो गया कितना, minus two root six x. और इसको जब आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो root six multiplied by root six तो कितना हो गया सिक्स, और एक्स मल्टीप्लाइड बाई एक्स तो कितना हो गया एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये और देखिए माइनस माइनस प्लस में भी कन्वर्ट हो जाएगा, इसके आगे किसका निशान है, प्लस का। पूरा एक एक डिटेल समझा रही हूँ आपको इतने बारीकी से ताकि आप खुद से बना पाए। मतलब मेरा पर्पस है कि Factorisation आपके समझ में आ जाए, ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन मैंने बता दिया और आपका काम हो गया, ऐसा नहीं हो सकता है। आपको बहुत बनाना है तो एक एक चीज को समझिए कि यहाँ पे कैसे है, माइनस माइनस प्लस भी हो गया, तो यहाँ पे मुझे क्या लाना है, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर लाना था, दैट्स वाई ये सिक्स एक्स स्क्वायर में कन्वर्ट हुआ। अदरवाइज फिर कुछ और करते, अगर जैसा क्वेश्चन होता है उसके अकॉर्डिंग करते, ठीक है। तो बहुत ध्यान से रखिए बच्चों कि साइन का भी बहुत महत्व है कि क्या साइन लेना है आपको, ठीक है। जैसे अभी मैंने यहाँ माइनस डाला था, यहाँ पे माइनस नहीं डाला था, तो वो क्या कन्वर्ट होता, प्लस माइनस माइनस हो जाता, प्लस माइनस माइनस हो जाता, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे पहले क्या करेंगे, जैसे थ्री एक्स स्क्वायर लिख दिया, माइनस इसको स्प्लिट किया है हमने किसमें, minus root six x minus root six x में, और ये प्लस टू बराबर जीरो। अभी इतना काम कर लिया, मिडिल टर्म को स्प्लिट कर दिया। मैंने कहा आपको कि मिडिल टर्म जब स्प्लिट करें तो एक इधर आ गया, एक के साथ इधर चले जाइए, ठीक है, बट गया आपस में, दोनों स्प्लिट ही इसलिए किया जाता है ताकि ये दोनों आपस में बट जाए, ठीक है। नाउ अब क्या करेंगे भाई मेरे, अब तो है कि इसमें कॉमन ढूंढना है और कुछ दिख ही नहीं रहा है कि क्या कॉमन होगा, है ना। तो देखिए कैसे करेंगे इसको। तो देखिए अब क्या करना है, इस तरह के क्वेश्चन को बनाने के लिए बच्चों ये वाला कॉन्सेप्ट पूरा पूरा आपको आना चाहिए। जैसे आप देखिए थ्री है यहाँ पे, तो थ्री को हम लिख सकते हैं root three x into root three x, क्या है मेरा थ्री एक्स स्क्वायर है, तो हमने क्या लिखा root three x into root three x. तो यहाँ रूट थ्री से रूट थ्री जब मल्टीप्लाई होगा तो कितना में कन्वर्ट हो जाएगा, थ्री में, और एक्स एक्स मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर आप क्या करेंगे, इस इस रूट सिक्स को, रूट सिक्स को हम लिख सकते हैं root three into root two, ठीक है, root three into root two, तो मल्टीप्लाई होकर ये रूट सिक्स हो जाता है। ठीक है, जस्ट लाइक आप इसे भी यहाँ पे लिखेंगे root three into root two x. ठीक है, और आप देखिए इस टू को आप लिख सकते हैं root two multiplied by root two, लिख सकते हैं ना। रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा टू। जैसे मैंने यहाँ पे सिक्स को लेकर दिखाया है आपको, कोई भी नंबर हो अगर रूट में उस नंबर को उसी के रूट से मल्टीप्लाई किया जाए तो वो नंबर बिना रूट के आ जाता है आपके सामने। कैसे आता है, क्यों आता है, वो एक्सपोनेंट में पढ़ाया गया है, वहाँ आप समझ जाएंगे कैसे आता है। अभी बस ये ध्यान में रखिए, ये सब चीज़ ध्यान में रह जाएगा आपके, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो अब आइए आप यहाँ पे ये देख लिया। अब यहाँ पे इस टर्म को देखिए, इसमें क्या कॉमन है, तो दिखेगा आपको कि रूट थ्री एक्स यहाँ भी है, रूट थ्री एक्स यहाँ भी है। तो आप क्या कॉमन करेंगे, रूट थ्री एक्स कॉमन कर लिया, तो यहाँ बचा कितना मेरा, इसमें कितना बचा, रूट थ्री एक्स निकला है, बचा कितना, रूट थ्री एक्स। ठीक है, ये निकल गया, एक बच गया। यहाँ से रूट थ्री एक्स निकल चुका है, बचा कितना, रूट टू। उसके बाद आप क्या करेंगे, माइनस लिया। अब यहाँ देखिए इसमें क्या कॉमन है, इसमें क्या कॉमन है, रूट टू एक्स यहाँ है, यहाँ सिर्फ रूट टू है, तो कॉमन क्या होगा, रूट टू कॉमन होगा। एक्स तो है ही नहीं दोनों में, इसलिए कॉमन नहीं हो सकता है। तो बचा क्या, यहाँ से देखिए रूट टू निकल गया, बचा कितना, रूट टू निकल चुका है, तो रूट थ्री एक्स, यहाँ चूंकि माइनस कॉमन हुआ तो ब्रैकेट के अंदर वाला प्लस से माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो कन्वर्ट हुआ माइनस में, रूट टू एक बाहर हो चुका है, बचा कितना, रूट टू। अब आप देखेंगे कि ब्रैकेट के अंदर का सेम आ गया हमारा, इसका मतलब है कि हमने सही स्प्लिटिंग किया है, सही तरीके से कॉमन लिया है। अब क्या करेंगे हम लोग कि ये चूंकि सेम है इसलिए एक जगह पे एक कॉमन हो जाएगा, माइनस रूट टू, और बचा कितना, जब ये हट गया, ये दोनों कॉमन हो गया तो बचा कितना, रूट थ्री, ये वाला root three x minus root two. ठीक है, उसके बाद तो ये चीज़ बराबर जीरो हो रहा है, बराबर जीरो करते जाएं, बराबर जीरो, ये समझाने के लिए सिर्फ किया था आपको, ठीक है ना। तो ये हमारा इतना हो गया। अब देखिए if root three x minus root two बराबर जीरो आप लेते हैं तो रूट थ्री एक्स बराबर कितना, रूट टू के, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स बराबर root two divided by root three. Clear, ये एक हो गया आपका। तो आप चाहें तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, और ओवरऑल रूट टू बाई थ्री, ये एक हो गया। दूसरा क्या होगा, if Root three x minus root two, अरे दोनों तो सिमिलर ही दिख रहा है, तो दोनों सिमिलर है तो वैल्यू भी दोनों का सिमिलर ही आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा, इसलिए x बराबर root two by root three. तो ये इस तरीके से सॉल्व किया। आई होप आप स्प्लिटिंग समझ रहे हैं कैसे करना है। मतलब यहाँ पे जो वीडियो लंबी होने की रीज़न का रीज़न ये है कि आपको एक एक स्टेप मैंने समझाया है, सिखाया है। होपफुली आप समझ रहे हैं। अगर कहीं कोई परेशानी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, क्योंकि इस परेशानी को दूर करना बहुत ज़रूरी है बच्चों, क्योंकि ये सिर्फ आज का क्लास नहीं है, बहुत लंबा चलेगा आपके साथ ये, इसलिए ये आपको आना ही चाहिए। तो चलिए, आपको अगर क्वेश्चन समझ में आ गया है तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में most important quadratic equation question के साथ टर्म टू के लिए। तो बने रहें साथ में, सब्सक्राइब करके चैनल को विथ बेल आइकन। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में।